स्टूडेंट्स, स्वागत है आपका अपने channel MGM career institute में। तो स्टूडेंट्स, हमने सॉल्ट HYDROLYSIS पढ़ लिया था, उससे कुछ रिलेटेड क्वेश्चंस आज हम इस वीडियो में करेंगे, ठीक है। उससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर दें और हाँ, बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें ताकि आपको हमारे डेली लाइव लेक्चर्स का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। ओके स्टूडेंट्स, तो आइए हम बात करते हैं IONIC EQUILIBRIUM में आज question related to salt hydrolysis. Salt hydrolysis से क्वेश्चन कौन से क्वेश्चंस रिलेटेड होते हैं, कौन से क्वेश्चन आते हैं वो हम देखेंगे। उससे पहले जो भी हमने सॉल्ट HYDROLYSIS पढ़ा था उसका इन शॉर्ट समरी मैं आपको बता देता हूँ, ठीक है। एक टेबुलर फॉर्म में मैंने ये बता दिया है, ठीक है। इसमें सीरियल नंबर दे रखा है, सॉल्ट दे रखे हैं, कौन सा सॉल्ट का हमें करना है, टाइप्स ऑफ HYDROLYSIS, के एच दिया हुआ है, एच दिया हुआ है, यहाँ पे एच प्लस आयन की कंसनट्रेशन दी हुई है और पी एच ऑफ सॉल्यूशन दिया हुआ है, ठीक है। सबसे पहले हमने पढ़ा था स्ट्रॉन्ग एसिड वीक बेस के सॉल्ट का HYDROLYSIS, ठीक है। स्ट्रॉन्ग एसिड वीक बेस के सॉल्ट का HYDROLYSIS को हम कैटायनिक HYDROLYSIS भी बोलते हैं और कैटायन का HYDROLYSIS होगा तो वो लास्ट में A H, H plus ion solution में छोड़ देता है, तो इसकी वजह से जो सॉल्यूशन हो जाता है वो एसिडिक सॉल्यूशन हो जाता है। के एच की वैल्यू सी एच स्क्वायर और के एच की वैल्यू के डब्ल्यू अपॉन के बी के बराबर होती है। यहाँ से एच की वैल्यू आएगी under root K H upon C और under root K W upon K B dot C, ठीक है। याद करने का मैंने तरीका बता ही दिया था। अगर यहाँ पे वीक बेस है तो यहाँ पे आएगा के बी, ठीक है। एच प्लस की वैल्यू आएगी under root K B dot C upon K B और पी एच कैसे निकालेंगे, जैसे एच प्लस की वैल्यू आएगी माइनस में लॉग ऑफ एच प्लस निकाल के पी एच का फॉर्मूला लिख देंगे, वो हो जाएगा one by two P K W minus P K B minus log C. ये भी मैंने याद करने का तरीका बताया था, जब भी के बी आता है तो पूरे फॉर्मूले में माइनस आएगा, ठीक है। सेकंड है स्ट्रॉन्ग एसिड बेस और वीक एसिड के सॉल्ट का HYDROLYSIS, तो उसको एनायनिक HYDROLYSIS बोलते हैं और बेसिक सॉल्यूशन बनता है उसमें। के एच की वैल्यू सी एच स्क्वायर ये तो सेम होगी और यहाँ पे बदल जाएगा के ए क्योंकि वीक एसिड है, ठीक है। उसके बाद H under root K H upon C और K W upon K dot C, जहाँ पे भी के बी है वहाँ सब जगह के आ जाएगा। एच प्लस की वैल्यू बदल जाएगी, K W dot K upon C हो जाएगी और पी एच हो जाएगा one by two P K W plus P K plus log C, ठीक है। याद करने का तरीका पता ही है, पी के ए मतलब सब जगह प्लस आएगा। Weak acid weak base amphoteric hydrolysis बोलते हैं इसको। K H H square K H equals to K W upon K into K B, क्योंकि दोनों ही वीक हैं इसलिए के के बी दोनों आएगा, ठीक है। यहाँ पे एच की value under root K W upon K into K B. यहाँ आप देख रहे होंगे स्टूडेंट्स एच की वैल्यू में सी कंसंट्रेशन की टर्म नहीं आ रही है, तो यही एक ऐसा HYDROLYSIS होता है जहाँ पे जो एच होता है कंसंट्रेशन पे डिपेंड नहीं करता है, ठीक है। एच प्लस की value K W dot K upon K B under root और पी एच आ जाएगा, जहाँ के आएगा वहाँ प्लस और जहाँ के बी आएगा वहाँ माइनस। इस तरीके से इसका ये फॉर्मूला याद रखना है पी एच का, ठीक है। नेक्स्ट है स्ट्रॉन्ग एसिड स्ट्रॉन्ग बेस के सॉल्ट का HYDROLYSIS. न्यूट्रल सॉल्यूशन होता है, HYDROLYSIS होता ही नहीं है, तो ये सब वैल्यू न्यूट्रल रहेंगी। एच प्लस जो होगा टेन के पावर माइनस सेवन और पी एच होगा यहाँ पे सेवन, ठीक है। तो इस सब, इस टेबल के बेसिस पे जो क्वेश्चंस है वो हम आज देखते हैं। हमें पहला क्वेश्चन दे रखा है, कुछ सॉल्यूशंस दे रखे हैं हमें N A C L four, K C N, K two C O three, C S three C double N H four, N H four C L N, Z N C L two. और इन सॉल्यूशन के बेसिस पे हमें इन क्वेश्चंस के आंसर देने हैं, जिसमें हमें फाइंड करना है फॉलोइंग क्या है, which solution has P H less than seven, which solution show anionic hydrolysis, in which solution degree of hydrolysis increase with dilution and in which solution H change with increase in concentration. तो देखो स्टूडेंट्स, जो पहला वाला N A C L four है वो किससे बना हुआ है, N A C L four. यहाँ पे बताता हूँ मैं सारे एक एक करके। पहला वाला जो सॉल्यूशन है N A C L four वो बना हुआ है किससे, N A O H and H C L O four से, ठीक है, N A O H and H C L O four से। तो ये स्ट्रॉन्ग एसिड, ये स्ट्रॉन्ग बेस। दूसरा के सी एन, के सी एन जो है बना हुआ है किससे, के ओ एच और एच सी एन से, ठीक है। के ओ एच जो होता है वो होता है strong base and weak acid. तीसरा K two C O three, K two C O three जो है वो बना हुआ है किससे, K O H and H two C O three से। के ओ एच है strong base, H two C O three है वीक एसिड, ठीक है। के टू सी ओ थ्री के बाद C S three C double O N H four, C S three C double O N H four जो है बना हुआ है C S three C double O H and N H four O H से। ये है वीक एसिड और ये है weak base. Next is N H four C L, N H four C L जो है बना हुआ है N H four O H and H C L से। एन एच फोर ओ एच जो है weak base, H C L है strong acid and last one is Z N C L two, ये बना हुआ है Z N O H two and H C L से। ये है स्ट्रॉन्ग एसिड एंड ये है वीक बेस, ठीक है। तो हमसे जो क्वेश्चन पूछे हैं वो अब हम देखते हैं। पहला क्वेश्चन क्या है, which solution has P H less than seven. P H less than seven, P H less than seven कहाँ होता है? <clears throat> जब एसिडिक सॉल्यूशन होता है, मतलब कैटायनिक हाइड्रोलाइसिस, मतलब कि strong acid and weak base का salt, strong acid and weak base का सॉल्ट, ठीक है। तो स्ट्रॉन्ग एसिड वीक बेस का salt, strong acid plus weak base का सॉल्ट हमें चाहिए यहाँ पे। तो स्ट्रॉन्ग एसिड वीक बेस का सॉल्ट कहाँ दिख रहा है मुझे? स्ट्रॉन्ग एसिड स्ट्रॉन्ग बेस है, स्ट्रॉन्ग बेस है, स्ट्रॉन्ग बेस है, वीक एसिड वीक बेस है, स्ट्रॉन्ग एसिड वीक बेस का सॉल्ट ये रहा, one two three four five, five और स्ट्रॉन्ग एसिड वीक बेस का सॉल्ट सिक्स। तो हमारा जो आंसर आ जाएगा वो क्या आ जाएगा, फाइव एंड सिक्स नंबर का जो सॉल्यूशन है वो इसका आंसर आएगा। Which show, which solution show anionic hydrolysis. Anionic hydrolysis मतलब ये रहा, इसमें P H greater than seven रहेगा तो हमें चाहिए स्ट्रॉन्ग बेस और weak acid, strong base and weak acid, strong base and weak acid third and strong base weak acid second. तो सेकंड एंड थर्ड अपना इसमें आंसर आ जाएगा, ठीक है, क्योंकि मुझे इसमें क्या चाहिए, strong base and weak acid का सॉल्ट चाहिए। नेक्स्ट है in which solution degree of hydrolysis increase with dilution, मतलब कि कंसंट्रेशन पे डिपेंड कर रहा है एच, तो वो तो दोनों में ही कर रहा है, फाइव सिक्स टू थ्री है ना, five six and two three दोनों सॉल्यूशन में ये डिपेंड कर रहा है, फाइव सिक्स टू थ्री, तो ये अपना आंसर आ जाएगा फाइव सिक्स टू थ्री का, ठीक है। And in which solution H unchange with increase in, और ऐसा एक ही होता है जहाँ पे वीक एसिड वीक बेस होता है, तो ये कौन सा नंबर है वन टू थ्री फोर, तो इसका आंसर आ जाएगा अपना फोर, ठीक है। I hope आपको ये क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, write concentration of O H minus in aqueous solution of N H four B R, N H four B R, ठीक है। N H four B R को जब मैं ब्रेक करूँगा तो ये बनेगा N H four plus and B R minus, ठीक है। तो जो N H four B R है ये बना हुआ किससे है, N H four O H and H B R से, ठीक है। N H four O H होता है वीक बेस होता है और ये होता है स्ट्रॉन्ग एसिड, मतलब बी आर माइनस आ रहा है स्ट्रॉन्ग एसिड से और एन एच फोर प्लस आ रहा है किससे, वीक बेस से, तो ये वीक बेस स्ट्रॉन्ग एसिड का सॉल्ट है, ठीक है। तो इसके लिए हमें पता है एच प्लस आयन की कंसंट्रेशन होती है कितनी होती है, K W dot C upon K B की पावर वन बाई टू, लेकिन हमें क्या निकालना है, ओ एच माइनस आयन की कंसंट्रेशन। तो हमारे पास एक इक्वेशन और है, H plus into O H minus equals to होता है कितना, के डब्ल्यू, तो यहाँ से ओ एच माइनस आएगा K W upon H plus ion की कंसंट्रेशन, तो के डब्ल्यू अपॉन ये इसको रखेंगे के डब्ल्यू डॉट सी की power one by two upon K B की पावर वन बाई टू। इसको जब मैं सॉल्व करूँगा तो ये हो जाएगा under root K W dot K B upon C, ठीक है, under root K W upon K W dot K B upon C. तो ऐसा ऑप्शन मुझे ऑप्शन नंबर सेकंड दिख रहा है, तो ऑप्शन नंबर सेकंड हमारा आंसर आ जाएगा, ठीक है। Next, hydrolysis constant for K H for Z N C L two solution. तो Z N C L two solution का जैसा मैंने सिखाया वैसे ही करना है। Z N C L two solution में इसको जब मैं ब्रेक करूँगा तो ये बनेगा क्या, Z N O H two plus H C L, ठीक है। Z N O H two is weak base and H C L is strong acid, ठीक है। तो जो वीक बेस से आयन आता है उसी का हम HYDROLYSIS करते हैं, ठीक है। तो HYDROLYSIS करूँगा मैं अगर, तो Z N C L two का पूरे का ही HYDROLYSIS कर देता हूँ। तो यहाँ पे जो जिंक प्लस टू है वो अगर मैं पानी में डालूंगा तो zinc plus two two C L minus में बनेगा, ब्रेक हो जाएगा, ये टू एच टू ओ के साथ रिएक्ट करके क्या बनाएगा, Z N O H two plus two H plus plus two C L minus, ये स्पेक्टेटर आयन होते हैं, कट जाएगा ये। तो यहाँ से अपने पास के एच की वैल्यू आ जाएगी Z N O H two H plus का square upon Z N plus two ठीक है? ये आ जाएगा, इसको मैं बोल देता हूँ वन ठीक है? अब मेरे पास क्या है? Z N O H two है, ये वीक बेस है तो इसको ब्रेक करते हैं अपन। यहाँ पे आएगा Z N plus two and two O H minus ठीक है? तो इसके लिए क्या होता है? के बी डिफाइंड होता है के बी क्या आएगा? जिंक प्लस टू और ओ एच माइनस का square upon Z N O H two ठीक है? तो यहाँ से मैं क्या करता हूँ, जिंक प्लस टू की वैल्यू निकाल देता हूँ। जिंक प्लस टू की अगर मैं वैल्यू निकालूँ तो ये आ जाएगी K B N two Z N O H two ठीक है, अपॉन ओ एच माइनस का स्क्वायर। और इस वैल्यू को मैं कहाँ पुट कर दूँगा, यहाँ वन में, ठीक है। तो वन में जब मैं पुट करूँगा तो के एच हो जाएगा अपना Z N O H two H plus का square upon zinc plus two की जगह वैल्यू रख दूंगा K B Z N O H two और ओ एच माइनस स्क्वायर ऊपर चला जाएगा, ठीक है। तो ये कैंसिल हो गया, तो क्या बच गया K H equals to H plus O H minus का स्क्वायर मतलब के डब्ल्यू का स्क्वायर अपॉन के बी, ये अपना आंसर आ जाएगा K H K W square upon K B. तो ऑप्शन नंबर फोर अपना आंसर आ जाएगा। ओके स्टूडेंट्स, I hope आपको ये क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट देखते हैं, find pH of solution three hundred M L point one molar C S three C double H and two hundred M L point fifteen molar N A O H. तो हमें डायरेक्ट सॉल्ट नहीं दिया हुआ है इस बार, है ना, तो हमें पहले रिएक्शन करवानी पड़ेगी इसकी, ठीक है। तो रिएक्शन करवाते हैं, रिएक्शन करवाएंगे C S three C double O H जो है एन ए ओ एच से रिएक्ट करेगा तो बनाएगा C H three C double O N E plus में एच टू ओ, ठीक है। अब इसके मिली मोल निकाल लेते हैं अपन, मोलैरिटी जो वॉल्यूम दे रखा है, तो ये आ जाएगा three hundred into point one millimole and यहाँ पे आ जाएगा two hundred into point fifteen millimole. तो सेम मिली मोल होंगे यहाँ पे थर्टी एंड थर्टी। क्यों? क्योंकि मुझे सॉल्ट HYDROLYSIS करना है। सॉल्ट HYDROLYSIS तभी एप्लीकेबल होगा जब एसिड और बेस दोनों एल आर होते हैं। तो, तो ये हो जाएगा ज़ीरो और ये बनेगा कितना थर्टी। अब C S three C O N A की कंसनट्रेशन मुझे चाहिए, है ना, C S three C double O N A ये अपना सॉल्ट है, तो कंसनट्रेशन कैसे आएगी, thirty divide by total volume कितना हो जाएगा, तीन सौ प्लस दो सौ पाँच सौ। तो इसको जब मैं सॉल्व करूँगा तो ये आ जाएगा पॉइंट ज़ीरो सिक्स, मतलब सिक्स इंटू टेन की पावर माइनस टू, ये आ गया। और जितनी कंसनट्रेशन इसकी है उतनी ही concentration C S three C O minus की होगी, क्योंकि जो HYDROLYSIS होगा वो C S three C O minus का ही होगा, वो वीक पार्ट से आ रहा है, ठीक है। तो जो ये सॉल्ट है, ये सॉल्ट है अपना किसका, weak acid plus strong base का सॉल्ट है, ठीक है। तो इसके लिए मुझे पीएच निकालना है ना, तो पीएच कैसे निकालूंगा, पीएच के लिए फॉर्मूला होता है इसका one by two P K W plus में पी के ए प्लस में लॉग सी। मैंने बताया था जब भी पी के होता है तो हर जगह प्लस आता है, तो ये हो जाएगा one by two P K W fourteen P K, तो के की वैल्यू हमें दे रहा है, पी के भी दे रखा है फोर पॉइंट सेवन फोर, रख दिया यहाँ पे फोर पॉइंट सेवन फोर प्लस में लॉग सी, सी की जगह पे रख दूंगा सिक्स इंटू टेन की पावर माइनस टू। और स्टूडेंट्स इसको जब मैं सॉल्व करूँगा तो यह आ जाएगा seventeen point five one divide by two, ये अपना आंसर आ जाएगा। ओके स्टूडेंट्स, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Find P H and degree of hydrolysis H of salt in the following solution. C O H two दिया हुआ है और C S three C double H दिया है, अगेन रिएक्शन करवानी पड़ेगी। C S three C double O H जो है C A O H two के साथ रिएक्ट करेगा तो यहाँ पे बनाएगा C S three C double O whole two C A plus में एच टू ओ। देखिए स्टूडेंट्स यहाँ पे एक चीज़ हमें देखने वाली है। अभी मैंने मिलीमोल में किया था, क्यों किया था, वहाँ पे एच प्लस और ओ एच माइनस आयन की नंबर क्या था, सेम था, तो वहाँ पे जो इक्विवेलेंट हैं और जो मोल हैं वो सेम थे। अब मैं क्या करूँगा, यहाँ पे इक्विवेलेंट निकालूंगा ताकि हमारा क्वेश्चन गलत ना हो। क्यों गलत ना हो वो अभी पता चल जाएगा आपको। इसका कितना दे रखा है अपने को, two hundred into point one molarity into volume into N factor one, और यहाँ पे मोलैरिटी, सॉरी यहाँ पे आएगा two hundred into point two, two hundred into point two into N factor one, और यहाँ पे आएगा two hundred into point one into N factor two, ठीक है। इसकी वजह से ये गलत हो सकता था, तो हमने गलत नहीं किया, डायरेक्ट ही इक्विवेलेंट में कर लिए, मिली इक्विवेलेंट और ये कितना होगा मिली इक्विवेलेंट, ये दोनों ज़ीरो हो जाएंगे, ये दोनों ज़ीरो हो जाएंगे तो ये बनेगा फोर्टी मिली इक्विवेलेंट, तो इसका कंसंट्रेशन कितना आएगा C S three C O whole two का। अब हमें कुछ डरने की ज़रूरत नहीं है, C S three C O whole two C A, इसका कंसंट्रेशन अगर मैं निकालूंगा तो ये हो जाएगा forty divide by total volume, दो सौ प्लस दो सौ चार सौ, मतलब कि पॉइंट वन, ठीक है। और ये सॉल्ट जो है किसका है, again weak acid plus strong base का सॉल्ट है, तो इसके लिए फॉर्मूला लगाऊंगा P H equals to one by two P K W plus में पी के ए प्लस में लॉग सी, ठीक है। तो one by two P K W again fourteen plus four point seven four plus log, इसको मैं लिख सकता हूँ टेन की पावर माइनस वन, तो ये हो जाएगा लॉग टेन की पावर माइनस वन। इसको जब मैं सॉल्व करूँगा स्टूडेंट्स तो हमारा पी एच जो है निकल के आएगा eight point eight seven answer, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं students question, find P H and H of solution, following solution H C L और N H four O H. Again क्या करना है, रिएक्शन लिखनी है पहले तो, ठीक है। तो N H four O H plus H C L ये क्या बनाएगा, N H four C L plus में H two N H four O H अब यहाँ पे एक एच प्लस एक ओ एच माइनस है तो हमें इक्विवेलेंट और मोल में टेंशन नहीं लेनी है। तो हमें ये कितना दे रखा है? Two hundred into point one into N factor one and यहाँ पे आएगा three hundred into point one into N factor इसका भी वन। तो ये हो जाएगा कितना? ट्वेंटी, ये हो जाएगा कितना? थर्टी, ये ज़ीरो ज़ीरो, ठीक है। अब कौन ज़्यादा है? ये ज़्यादा है तो ये लिमिटिंग रिएजेंट ये ज़ीरो हो जाएगा, ये बचेगा टेन और ये बनेगा ट्वेंटी, ठीक है, ये बनेगा ट्वेंटी। अब देखिए स्टूडेंट्स यहाँ पे क्या हो गया है कि जो <clears throat> H plus है, पी एच आएगा कहाँ से? एच सी एल से, क्योंकि एच सी एल क्या है? स्ट्रॉन्ग एसिड है और स्ट्रॉन्ग पार्ट हमेशा डोमिनेट करते हैं। तो यहाँ पे मैं H plus जो आयन है उसका कंसनट्रेशन अगर मैं निकालूँ तो ये कितना आ जाएगा? Ten divide by total volume five hundred, that is point zero two, मतलब कि टू इंटू टेन की पावर माइनस टू। और अगर मुझे पी एच निकालना है तो पी एच भी यहाँ से आएगा, P H equals to minus में log of two into ten की power minus two, that is two minus log two, that is one point seven. ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि जो N H S C L है वो स्ट्रॉन्ग एसिड है और वो डोमिनेट करेगा, ठीक है, है ना। और मुझे क्या निकालना है? एच, एच निकालना है मुझे, तो एच के लिए क्या करूँगा मैं? N H four C L मेरे पास है अभी, N H four C L salt है ये, N H four C L का कंसनट्रेशन निकालूंगा तो twenty divide by five hundred, इसको सॉल्व करूँगा तो ये आ जाएगा फोर इंटू टेन की पावर माइनस टू, ठीक है। अब मैं एक तरीका आपको ये वाला बताता हूँ ताकि आप भूले नहीं, क्योंकि फॉर्मूले क्या होते हैं अपन भूल सकते हैं। तो एन एच फोर प्लस का HYDROLYSIS होगा इसमें, N H four O H बनाएगा और क्या करेगा इधर एच प्लस बाहर निकालेगा। जैसे हम सॉल्व करते हैं तो ये पॉइंट ज़ीरो फोर है, ये माइनस एक्स और ये एक्स और ये एक्स बनेगा, ठीक है, T equals to T equilibrium पे। तो इसके लिए अगर मैं इक्विलिब्रियम कांस्टेंट लिखूँ, सॉरी HYDROLYSIS कांस्टेंट, तो वो क्या जाएगा K W upon K B equals to X into X plus point zero two. ऐसा कैसे आया? और point zero four minus X, ये पॉइंट ज़ीरो टू कहाँ से आया? ये यहाँ पे मैं पॉइंट ज़ीरो टू ऐड करूँगा, क्यों? ये ज़ीरो टू आ रहा है मेरे पास एच सी एल से, कॉमन आयन इफेक्ट लगेगा यहाँ पे, ठीक है। अब हमें पता है कि ये जो एक्स है पॉइंट ज़ीरो टू के रेस्पेक्ट में छोटा है और ये जो एक्स है पॉइंट ज़ीरो फोर के रेस्पेक्ट में छोटा है, ठीक है। तो यहाँ से x upon point zero four H की वैल्यू क्या आ जाएगी? X upon point zero four dissociated upon initial, यही होता है एच, ठीक है। तो x upon point zero four equals to हो जाएगा, यहाँ से मैं सॉल्व कर दूँ अगर इसको, x upon point zero four ये हो जाएगा के डब्ल्यू टेन की power minus fourteen, K B one point eight into ten की पावर माइनस फाइव और पॉइंट ज़ीरो टू और नीचे आ जाएगा यहाँ पे पॉइंट ज़ीरो टू। तो ये अपना एच की वैल्यू हो जाएगी। ओके स्टूडेंट्स, क्योंकि एच क्या होता है? Dissociated ठीक है, अपॉन इनिशियल। तो जो डिसोसिएटेड था वो कितना था, एक्स, और इनिशियल कितना था, पॉइंट में ज़ीरो फोर, इसलिए मैंने एच की वैल्यू यहाँ पे निकाली। ओके स्टूडेंट्स, आई होप आपको ये समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट ऐसा ही एक और क्वेश्चन करते हैं। Find degree of hydrolysis hydrolysis H and P H of point one molar N four C N aqueous solution, K B and K A दोनों मुझे दिया हुआ है, ठीक है। तो ये कौन सा है, वीक एसिड और वीक बेस का सॉल्ट है, वीक एसिड वीक बेस का सॉल्ट है। तो इसके लिए अगर मैं पीएच निकालूं तो पीएच क्या आएगा, वन बाई टू या seven plus P K by two minus में P K B by two, तो P H equals to seven plus P K कितना हो जाएगा, के कितना देगा मैं टेन की पावर माइनस सिक्स, तो पी के हो जाएगा six by two minus five by two, तो पी एच हो जाएगा यहाँ से seven plus three minus two point five, P H equals to ten minus two point five that is seven point five, ठीक है। और मुझे क्या निकालना था इसमें, डिग्री ऑफ HYDROLYSIS एच, तो अगेन के एच इक्वल्स टू क्या हो जाएगा, K H equals to K W upon K A dot K B, और इसी की वैल्यू किसके बराबर होती है, एच स्क्वायर के बराबर। तो यहाँ से एच की वैल्यू आ जाएगी अंडर रूट टेन की power minus fourteen upon ten की power minus five into ten की पावर माइनस सिक्स, तो ये हो जाएगा टेन की power minus three by two, है ना। एच इक्वल्स टू हो जाएगा टेन की power minus three by two. इसको मैं ऐसे लिख सकता हूँ, H equals to ten into ten की पावर माइनस फोर की पावर वन बाई टू, इसको इस तरीके से लिख सकते हैं। इसको जब हम सॉल्व करेंगे तो ये आ जाएगा three point three into ten की पावर माइनस टू। तो इस तरीके से एच की वैल्यू हमारे पास यहाँ पे निकल के आ जाएगी। ओके स्टूडेंट्स, नेक्स्ट क्वेश्चन है P H of point one molar aqueous N H four B R solution is five, then find dissociation constant of W B weak base N H four O H. N H four O H के लिए मुझे के बी निकालना है, मतलब डिसोसिएशन कांस्टेंट क्या होता है, के बी निकालना है, ठीक है। तो N H four B R, N H four B R जो है N H four O H and H B R का बना हुआ है, सॉल्ट है। N H four O H जो है वीक बेस होता है और ये स्ट्रॉन्ग एसिड होता है। तो इसके लिए मैं फॉर्मूला लगाऊँ पी एच के बी वहीं से आएगा, P H equals to seven minus क्या आएगा, P K B by two minus log C by two, ठीक है। तो पी एच इसमें रख देते हैं, पी एच फाइव दे रखा है मुझे, five equals to seven minus K B तो निकालना है ना, तो P K B type by two minus log C, concentration कितना देगा, पॉइंट वन मतलब टेन की पावर माइनस वन, तो यहाँ पे आएगा लॉग टेन की power minus one by two. इसको सॉल्व करता हूँ मैं, minus two equals to minus में P K B by two plus में वन बाई टू तो यहाँ से पी के बी की वैल्यू आ जाएगी five then K B equals to ten की power minus five because P K B equals to minus में लॉग ऑफ़ के बी ठीक है? इसका यूज़ करेंगे तो यहाँ से के बी की वैल्यू आएगी टेन की पावर माइनस फाइव ये अपना आंसर आ जाएगा। ओके स्टूडेंट्स नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Find pH of solution after mixing 200 ml point one molar NaOH and 200 ml point one molar HCN ठीक है? तो NaOH को HCN के साथ मिलाया, क्या बनेगा ये? NaCN प्लस में H2O NaOH कितना दे रखा है मुझे? 200 hundred into point one molar और HCN कितना दे रखा है मुझे? Two hundred into point one molar same दे रखा है। तो कितना हो जाएगा ये? <coughs> पॉइंट वन इंटू अगर मैं इसको लीटर में ले लूँ तो ये हो जाएगा पॉइंट टू और ये भी point one into point two दोनों ज़ीरो तो ये बन जाएगा पॉइंट ज़ीरो टू, ठीक है? और ये किसका सॉल्ट है? स्ट्रॉन्ग बेस और वीक एसिड का सॉल्ट है। तो यहाँ से एन का अगर मैं कंसनट्रेशन निकालूँ, मुझे कंसनट्रेशन चाहिए होती है तो कितना आ जाएगा वो? Point zero two upon total volume point four इसको सॉल्व करेंगे तो आएगा फाइव इंटू टेन क्या माइनस टू तो इसके लिए फॉर्मूला हमें पता है वीक एसिड स्ट्रॉन्ग बेस के लिए P H equals to one by two P K W plus में पी के ए प्लस में लॉग सी ठीक है? P H equals to seven plus P K A कितना है? फाइव बाई टू के ए कितना दे रखा है मुझे? टेन के माइनस फाइव तो यहाँ से पी के कितना आएगा? फाइव तो फाइव बाई टू प्लस में यहाँ कितना जाएगा? लॉग सी तो लॉग फाइव इंटू टेन की power minus two upon two ये आ गया पी एच इसको सॉल्व करेंगे तो आएगा seventeen point seven divide by two that is eight point eight five okay students तो आई होप आपको जो HYDROLYSIS से रिलेटेड क्वेश्चन है, वो समझ में आ गए होंगे। इसके आगे का चैप्टर हम अगले वीडियो में कंप्लीट करेंगे। Okay students thank you.